गटा गटा कारी गटा गिरें गटा गटा कारी गटा गिरें और गिरें बदरा सब और बोलें डाली डाली पपीहा नाचत फिरत हैं मोर गटा गटा कारी गटा गिरें और गिरें बदरा सब और बोलें डाली डाली पपीहा नाचत फिरत हैं मोर बैटी हिडोल श्री प्रियाजू जूलें जूला जुला में है श्री नंद किशोर और निहार रहो थारो हैकें अक्षे खरव खरजूर तो यह एक संग्राम है धर्म और अधर्म का इसी की मैं बात है करूँगा कि पहले जो युद्ध चलता था तो क्या होता था कि शुक्राचारे मंत्रों के माध्यम से आशुरी सक्तियों के प्रगट करते थे और देवों पर आक्रिम का किया करते थे वो होता था मंत्र के माध समय बदला थोड़ा थोड़ा तंत्र आया तंत्र मतलब एक सिस्टमाइटिक वेसे यो दोने लग गए फिर समय आया जब यंत्रों से काम होने लग गया मशीन बंदूक तलवार बाला बर्ची इत्यादी अब समय ऐसा चल रहा है कि जितने भी अधर्मी है वो धर्म को खंडित करने के लिए शरयंत्र का प्रयोग कर रहे हैं ऐशा ही अभी समय है कि हमारे देश की यूनिटी को भंग किया जा रहा है और उसी में हमारे जैसे जो कुछ यह कवी है वह हमारी यवा पेशी अब यवा पेड़ी का आज का समय ऐसा है कि हमारा देश-भारत-भूमी वह भूम जहां शिखंडी भी वीर हुआ है, वहां हमारा युवा नपुंजग होता जा रहा है, जिसको स्वाय मुहबबत के कुछ नहीं दिख रहा है, उसको सिर्व ये है कि मुझको मरना है यार के लिए, जीना है प्यार के लिए, एसे समय पर पिछले कारेकरम के बाद किसी ने मुझ जे बोला कि थोड़ा सा नर्म लहजा ले आओ, थोड़ा सा प्यार मुहबबत की बाते कर लो, तो दो पंक्तियों में उनको जवाब दिया था, उन्हें ही दोराना चाहूंगा, कसीदे परू मुहबबत के, मैं कोई इश्किया शायर नहीं हूँ, समर भूमी में ललका रहा ह है शत्रू, समर भूमी में ललका रहा है शत्रू, और मैं छोड़के तलवार पुष पुठा लूँ, कोई कायर नहीं हूँ, धदकते हुए अंगारे हैं शब्द मेरी कविताओं के, तेरी महफिल में रोमान से जगाओं, मैं सर्द हवाओं कि सर्द रातों में बोन फायर न करता हूँ, कायर नहीं हूँ, बुजदिल नहीं हूँ, मैं प्यार महबत की बाते नहीं, मैं सिर्फ वीर हूँ, मैं वीरों की बाते करता हूँ संब्धान की बातों को वो लोग किया करते हैं, जात पात समाज उचनीच के जो दायरों में जिया करते हैं, पात समाज उचनीच के दायरों में जिया करते हैं, फायदों की खातर उन्होंने अपनी बिरादर खूब बखानी है, और कुछ प्रमाड़ पत्रों की खातर बेदभाओ की मीनारे मजबूत कर डाली है, देह जानी थी कबकी यह बेदभाओ की मीनारे, लेकिन प्रसंग में बेह जाती है, अनके अर्मानों की भी दिवारे, उन्होंने घूब रगी हैं, दिवारे अपने फायदे को उन्होंने खूब रगी है, एक तरंगे के सिवा हर रंग में पूरत है धकी है धकी हुए इन दीवारों से मजहभी रंग अटाना होगा धकी हुए इन दीवारों से मजहभी रंग अटाना होगा तेरा मेरा नहीं है सबका हिंदुस्तान है यही बस हर दिल को समझाना होगा जिन्दगी खुली किताब सी ना रखो पन्ने खराब होते हैं बंद मुठियों को खोलने के सब के ख्वाब होते हैं जिन्दगी खुली किताब सी ना रखो पन्ने खराब होते हैं बंद मुठियों को खोलने के सब के ख्वाब होते हैं इल्जामों का शेहर है इल्जामों का शेर है यहां जरह ध्यान से बोलिए यहां उन्हीं पर सवाल होते हैं जो खुली किताब होते हैं कि जलते हुए गरों को तुम देख रहे हो उचल उचल कर कि जलते गरों को देख जो रहे हो उचल उचल कर हाँ जलते घरों को देख जो रहे हो उचल उचल कर बेख़बर हो कि आपने भुसके छपपर से